Welcome friends, good afternoon. आज हम लोग समझेंगे कि अगर किसी को थायराइड की बीमारी है तो उसको कैसे पहचानें, लक्षण से कैसे पहचानें और फिर जांच से कैसे पहचानें। कैसे पता चलेगा कि हमें थायराइड की बीमारी है या किसी व्यक्ति को थायराइड की बीमारी है कि नहीं है, हम कैसे उसको पहचान सकते हैं। तो सबसे पहले बात को समझना है कि थायराइड जो कि ग्लैंड नेक के सामने रहती है, गर्दन के सामने, जो हार्मोन प्रोड्यूस करती है टी थ्री और टी फोर, जो बहुत इंपॉर्टेंट है शरीर के बहुत अलग अलग तरह की रिएक्शंस के लिए, स्पेशली एनर्जी प्रोडक्शन के लिए, मेटाबॉलिज्म के लिए, बोन की हेल्थ के लिए, जीआईटी की हेल्थ के लिए, स्किन की हेल्थ के लिए, ब्रेन की हेल्थ के लिए। तो शरीर के लगभग सारे हिस्सों पर इसका असर रहता है। तो अगर किसी को थायराइड हार्मोन का लेवल चाहे कम हो चाहे ज़्यादा हो, दोनों केसेस में बुरा असर पड़ता है। क्योंकि बीमारी ज़्यादातर केसेस में कम वाली ज़्यादा होती है, जिसको हम लोग hypothyroidism बोलते हैं, जो प्रायः महिलाओं को देखने को मिलती है। वो hypothyroidism में जो टी थ्री टी फोर का लेवल है वो कम हो जाता है। ये आपको समझना, मतलब थायराइड हार्मोन कम बनता है। तो पहले उसकी बात करते हैं कि hypothyroidism उसके क्या लक्षण आते हैं। तो थायराइड की समस्या में जो थायराइड का हार्मोन कम होने से जो समस्या आती है, पेशेंट का वजन बढ़ने लगता है। तो अगर ऐसा लगता है किसी का वजन अभी सडन बढ़ने लगा है बिना किसी कारण के, तो थायराइड की समस्या हो सकती है। उस केसेस में थायराइड की टेस्टिंग करानी चाहिए। मेरी स्पेशली सलाह रहेगी, अगर किसी महिला के साथ ऐसा होता है कि सडन उनका वेट बढ़ने लगता है, तो उस केसेस में उनको अपनी जांच करा लेनी चाहिए, क्योंकि hypothyroidism हो सकता है। तो एक तो वजन का बढ़ना, दूसरा चेहरे के आसपास पानी भर जाना, सूजन हो जा हो जाना, स्पेशली अगर आंखों के चारों तरफ हो रही है तो पफीनेस अराउंड आई, ये भी सिम्टम्स है। एडिमा को हो जाना, मतलब पैर में भी सूजन हो सकती है। तो शरीर में सूजन हो जाना और वजन बढ़ जाना। इसके अलावा कई बार थकान महसूस होती है। बहुत सारी महिलाएं होती हैं जिनको बहुत थकान महसूस होती है। तो अगर काम करने का मन नहीं कर रहा है या बहुत जल्दी आप थक जा रहे हैं या मांसपेशियों में दर्द हो रहा है, तो ये भी hypothyroidism का लक्षण, मतलब शरीर में थायराइड हार्मोन कम बन रहा है। तो अगर सुस्ती लग रही है, बहुत थकान लग रही है, बहुत नींद आ रही है, मांसपेशियों में दर्द हो रहा है, वजन बढ़ रहा है और चेहरे पे सूजन है, तो ये hypothyroidism का लक्षण है। इसके अलावा कुछ लोगों में हेयर फॉल भी लक्षण है, स्किन सूखी रहती है और कोल्ड इंटॉलरेंस होता है। कोल्ड इंटॉलरेंस मतलब ठंड बहुत लगती है। जो पेशेंट रहेगा उसको ज़रा भी ठंडक में बहुत ठंड का अनुभव होता है और स्किन रूखी सी रहती है। इसके अलावा कुछ पेशेंट में कॉन्स्टिपेशन, कब्ज की समस्या रहती है। तो ये hypothyroidism के लक्षण, अगर किसी को इस तरीके से लक्षण आ रहा है तो ये थायराइड की समस्या होती है। अब इसको पता करने के लिए आपको जांच करानी है, ब्लड टेस्ट, जिसमें थायराइड का आप टेस्ट कराएंगे, थायराइड प्रोफाइल टेस्ट, जिसमें टी थ्री, टी फोर और टी एस एच होता है। उसमें टी एस एच इम्पॉर्टेंट है। टी एस एच से ही ये पता चलता है कि थायराइड किस तरह का है और कितना खतरनाक है, कितना सीवियरिटी का है। तो टी एस एच की वैल्यू जब आप कराएंगे, नॉर्मली टी एस एच की जो वैल्यू होती है वो पॉइंट थ्री से लेके फोर पॉइंट फाइव होती है। अगर फोर पॉइंट फाइव से बढ़ रहा है, ये इंपॉर्टेंट है आपको समझना कि अगर टी एस एच की वैल्यू बढ़ रही है इसका मतलब कि hypothyroidism, मतलब शरीर में थायराइड हार्मोन कम बन रहा है, तो ये उल्टा होता है। और जो टी थ्री टी फोर की वैल्यू होती है वो hypothyroidism में कम हो जाती है। इसलिए अगर किसी के शरीर में थायराइड हार्मोन कम बन रहा है तो टी एस एच बढ़ा रहेगा, टी थ्री टी फोर कम रहेगा। ऐसे केसेस में दवाई खाने की दी जाती है। लिवोथायरॉक्सिन एक ही दवाई है जो खाली पेट सुबह दी जाती है। डोज ऐसी दी जाती है कि शरीर को कितनी ज़रूरत है उस हिसाब से अलग-अलग डोज में चलती है। तो ये हो गए कुछ लक्षण और उनको पहचानने का तरीका। जो दूसरी तरह की थायराइड की बीमारी जिसमें थायराइड हार्मोन ज़्यादा बनता है, hyperthyroidism बोलते हैं, ऐसा बहुत कम होता है कि थायराइड हार्मोन ज़्यादा बने, बहुत कम केसेस में होता है। कई बार थायराइडिटिस है या कई बार एडिनोमा हो गया, मतलब रेयर केसेस में होता है, पर ऐसा हो सकता है। काफ़ी सारे लोगों को ऐसा भी होता है, ऑटोइम्यून बीमारी होती है, ग्रेव्स डिजीज, उसमें भी हो सकता है, या टॉक्सिक नोडुलर गोइटर वगैरह रहता है। तो उस केसेस में क्या होता है कि जो व्यक्ति है उनका वजन कम हो जाता है, दुबले पतले हो जाते हैं, खाना खूब खाते हैं लेकिन दुबले पतले रहते हैं, और घबराहट लगती है, चिड़चिड़ापन लगता है, नींद नहीं आती है रात में, जो हार्ट रेट है वो बढ़ जाती है, पाल्पिटेशन होता है, अजीब सी घबराहट, बेचैनी, रात में नींद का नहीं आना, वजन कम होना, भूख खूब लगना, डायरिया हो जाना, और हीट इंटॉलरेंस होता है, पूरे शरीर में गर्मी गर्मी की फीलिंग होती है, आंखें जो होती हैं वो डायलेट हो जाती हैं, ज़्यादा उभरी हुई आंखें रहती हैं, और हाथ पाँव में ऐसे कपकपी सी लगती है जिसको ट्राइमर्स बोलते हैं। तो ये hyperthyroidism है। कुछ लोगों में ऐसा भी होता है पर ये कम केसेस में पाया जाता है। तो उस केसेस में भी जांच कराना है। इस ऐसे केसेस में जांच जब हम कराएंगे तो जो टी एस एच की वैल्यू है वो कम मिलेगी और टी फोर और टी थ्री की वैल्यू ज़्यादा रहेगी। तो ये hyperthyroidism हो गया, मतलब थायराइड हार्मोन बढ़ा हुआ है। इस केसेस में ऐसी दवाई दी जाती है जो thyroid ग्लैंड को नष्ट कर दे। तो दवाइयाँ भी आती हैं और सर्जरी के द्वारा भी thyroid ग्लैंड को नष्ट किया जा सकता है, और भी कुछ दवाइयाँ दी जाती हैं। तो hypothyroidism और hyperthyroidism दो अलग स्पेक्ट्रम है। हाइपो वाला ज़्यादा कॉमन है। तो मैंने दोनों के बारे में ही बात करी। मेरी ये सलाह रहती है कि चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, एक उम्र के बाद जब आप हेल्थ चेकअप कराते हैं तो उसमें थायराइड इंक्लूडेड रहता है, कराना चाहिए, क्योंकि थायराइड एक ऐसा हार्मोन है जो शरीर के लगभग सारे हिस्सों को नियंत्रित करता है, उसके फंक्शन को, चाहे आपके दिमाग का हो या मांसपेशियों का हो, चाहे बोन का हो, चाहे जीआईटी का हो, चाहे हार्ट का फंक्शन हो, इन सबको नियंत्रित करता है। अगर hypothyroidism के पेशेंट में हार्ट से संबंधित दिक्कत काफ़ी देखने को मिलती है, डायबिटीज होने की संभावना बढ़ जाती है, ब्लड प्रेशर है, मोटापा है, इन सब चीज़ों को थायराइड हार्मोन नियंत्रित करता है। तो हेल्थ चेकअप सबको करवाना चाहिए, साल में एक बार करवाएंगे, उससे अगर थायराइड की समस्या है तो पता चल जाएगी और किस टाइप की है उस हिसाब से फिर इलाज हो जाएगा। तो ये हमने देखा कि थायराइड बीमारी को कैसे पहचानना है और फिर उसको जांच से कैसे कंफर्म करना है और फिर उसका इलाज कैसे किया जाता है।